सातियों आप सभी से बहतर यह कौन जान सकता है कि बॉर्डर एरिया की क्या चुनोतिया होती है। यहाँ कितनी मुश्किलें आती हैं। इन मुश्किलों के समाधान के लिए बॉर्डर एरिया डेवलप्मेंट के साथ ही बॉर्डर एरिया में नव जवानों की विशेश ट्रेनिंग भी उतनी ही जरूरी है। पंदरा अगस को लाल के लिए से मैंने कहां भी था कि देश के सो से जादा सीमावर्ती जीनों में एंसी सी से युवाओं को जोडने के लिए विशेश अभियान चलाये जाएगा। सीमावर्ती और समुत्र से लगे इन छेत्रों में लगबग एक लाख युवाओं को तयार किया जा रहा है। इसमें खास बात यह है कि इन युवाओं को थल सेना, नव सेना और वायू सेना ट्रेन करेगी। यहां सेना का बेस है, वहां सेना ट्रेनिंग देगी। जहां वायू सेना का बेस है, वहां वायू सेना और जहां नेवी का बेस है, वहां नेवी ट्रेन करेगी। साथियों इसमें भी बड़ी संख्या में गर्ष क्रेडिट को प्रेंग करने का रक्ष रखा रहा है यह उन प्रयासों का हिस्सा है जिसमें देश की आत्म निर्भरता और आत्म विश्वात को बढ़ाने के लिए बेटियों की भुमी का को विस्तार दिया जा रहा है आज जिस प्रकार दूसरे छेत्रों में महिलाओं को आगे बढ़ने के लिए प्रोचसाइद किया जा रहा है उसी तरह हमारे सुरक्षा तंत्र में भी विमेंद पावर की भुमिका को और व्यापक किया जा रहा है आज वायुसेना और नवसेना में महिलाओं को कौम में ट्रोल दिये जा रहे हैं मिल्ट्री पुलिस में भी बेटियों की भरति की जा रही है बिये सेप तो उन अग्रणी संस्ताओं में हैं जहां बॉर्डर सिक्यूरिटी में महिलाओं की भुमिका का लगाता विस्तार हुआ है ऐसे ही अनेक प्रयास हमारे आत्मिल विश्वास को बढ़ाते हैं देश के विश्वास को बढ़ाते हैं